Hello All, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे BINANCE इस क्रिप्टो एक्सचेंज के बारे में। इसके माध्यम से आप डॉलर को बाय करके बहुत ही जल्द डिपॉजिट कर सकते हो। तो चलो इसे डिटेल में समझते हैं। इसे इंस्टॉल करने के लिए आपको प्ले स्टोर में जाके सर्च में BINANCE डालना है। इस तरह का एप्लीकेशन आपको नजर आएगा जिसे आपको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन करना है। ओपन करते ही इस तरह से BINANCE आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कंट्री जो है वो ऑटोमेटिकली डिटेक्ट होके इंडिया शो कर रही है। आपको कंफर्म के ऊपर क्लिक करना है। कंफर्म करने के बाद आपके सामने क्रिएट योर अकाउंट का पेज ओपन हो जाएगा। आपको क्रिएट पर्सनल अकाउंट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अकाउंट डिटेल्स डालने हैं। यहाँ पर आपको आपका मेल आईडी डालना है। आपको वही ईमेल डालना है जिसका पासवर्ड आपको मालूम हो। यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है जो कि आठ कैरेक्टर का होना चाहिए। इसमें पहला अक्षर कैपिटल होना चाहिए और एक सिंबल और न्यूमेरिक वैल्यू होनी चाहिए। जैसे यहाँ पर एक उदाहरण दिया है जिसे आप देख सकते हो। इसके बाद आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते ही यहाँ पर एक पजल आता है जिसे आपको क्लियर करना है। क्लियर करते ही आपके मेल पर वेरिफिकेशन कोड सेंड किया जाता है जो इस तरह से आपके मेल पर आता है, जिसे आप कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर सकते हो या फिर आप यहाँ पर टाइप भी कर सकते हैं। कोड डालने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद एक नया पेज ओपन होता है जहाँ पर आपको फ़ोन वेरिफिकेशन करना है। यहाँ पर आपको फ़ोन नंबर डालना है और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। इसके साथ आपके मोबाइल पर वेरिफिकेशन कोड आ जाता है जिसे आपको कॉपी करना है और यहाँ पर डालना है और सबमिट बटन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका फ़ोन नंबर वेरीफाइड हो जाता है और इस तरह से आपका अकाउंट क्रिएट हो जाता है। इसके बाद आपको वेरीफाई नाउ पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन भरनी है, जैसे आपका पूरा नाम यहाँ पर आपको डालना है। यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट बात बताना चाहता हूँ और वो ये है कि आपको यहाँ पर वही नाम डालना है जो आपके आधार कार्ड के ऊपर है। यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ यानी कि जन्म तारीख डालनी है। इसके बाद आपको कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन डालनी है, जैसे आपका पता, पिन कोड, सिटी और पैन कार्ड नंबर। आपको यहाँ पर वही एड्रेस डालना है जो आपके आधार कार्ड के ऊपर मेंशन किया है। इसके बाद आपको कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आइडेंटिटी वेरिफिकेशन का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दिए हैं जैसे government issued ID card, passport, driver licence. इसमें कोई एक गवर्नमेंट इशूड डॉक्यूमेंट आपको सबमिट करना है।
अगर आप इसके अलावा कोई और डॉक्यूमेंट अपलोड करोगे तो आपका वेरिफिकेशन रिजेक्ट हो जाएगा, इसे आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद आपको कोई एक ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको आपके आईडी का फोटो आपके कैमरा से निकालना है और वो अच्छा क्वालिटी का होना चाहिए। ये करते समय आपको कुछ प्रिकॉशंस लेने हैं, जैसे फोटो को क्रॉप नहीं करना है, वो ब्लर नहीं होना चाहिए और उसके ऊपर लाइट रिफ्लेक्शन नहीं आना चाहिए। इसके साथ साथ वो डॉक्यूमेंट गवर्नमेंट इशूड होना चाहिए, ओरिजिनल और फुल साइज और अनएडिटेड डॉक्यूमेंट होना चाहिए। जब भी आप डॉक्यूमेंट की फोटो खींचेंगे तो नीचे एक ही कलर होना चाहिए, जैसे ब्लैक कलर या व्हाइट कलर। वो इमेज रीडेबल और कलर्ड इमेज होनी चाहिए। ब्लैक एंड व्हाइट इमेज को आपको अपलोड नहीं करना है, वो एडिटेड नहीं होनी चाहिए और वो वैलिड डॉक्यूमेंट होना चाहिए, यानी कि वो एक्सपायर्ड डॉक्यूमेंट नहीं होना चाहिए। और एक इम्पोर्टेंट बात, उसकी साइज 10 केबी से लेके 510 केबी तक होनी चाहिए और इसका फॉर्मेट जेपीजी, जेपैक और पीएनजी होना चाहिए। यहाँ पर आपको आधार कार्ड का फ्रंट अपलोड करना है या आपने जो भी डॉक्यूमेंट सिलेक्ट किया है उसका फ्रंट यहाँ पर अपलोड करना है और यहाँ पर आपको बैक अपलोड करना है। इसके बाद आपको कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। इस पेज के ऊपर आपको सेल्फी अपलोड करनी है और उसके लिए भी आपको कुछ प्रिकॉशंस लेनी है। इसमें आपका पूरा फेस दिखना चाहिए, फेस सेंटर में होना चाहिए और आपकी आंखें खुली चाहिए। इसे आपको क्रॉप नहीं करना है और स्क्रीनशॉट यूज नहीं करना है। फेस का कोई भी पार्ट आपको छुपाना नहीं है। आपको हैट यानी कि टोपी के साथ फोटो नहीं खींचनी है, कोई ब्यूटी फिल्टर आपको नहीं लगाना है और इसकी भी साइज 10 केबी से लेके 510 केबी तक होनी चाहिए और ये जेपीजी, जेपैक और पीएनजी फॉर्मेट में होनी चाहिए। और इसके बाद आपको कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, जैसे आपको टोपी यानी कि हैट्स नहीं पहनना है, ग्लासेस यानी कि चश्मा और गॉगल नहीं पहनना है, फोटो फिल्टर का यूज नहीं करना है और आपके फेस के ऊपर प्रॉपर लाइट होनी चाहिए जिससे आपका फेस प्रॉपर दिखेगा। इसके बाद बिगेन वेरिफिकेशन के ऊपर क्लिक करना है। जो फेशियल वेरिफिकेशन होता है जिसमें बहुत सारे लोग फेल होते हैं, तो इसे आपको प्रॉपर तरीके से करना है। जो बताया गया है उसे फॉलो करिए। इसमें आपको फेस को सेंटर में लाना होता है और उसके बाद जैसे जैसे फेस मूव करने के लिए कहा जाता है वैसे वैसे मूव करना है। फेस के ऊपर प्रॉपर लाइटिंग होनी चाहिए, आंखें ब्लिंक करते रहिए। फेस को सेंटर में लाने के बाद नेक्स्ट आपको स्क्रीन पर जैसे दिया है वैसे अपने सर को ऊपर, बाद में सीधा और फिर नीचे ऐसे मूव करना है। ये प्रोसेस आपको 2 या 3 सेकंड में करनी है। जैसे ही ये प्रोसेस हो जाएगा आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा। 1 या 2 घंटे के बाद आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा, जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हो। इस तरह से ये सारी प्रोसेस को फॉलो करो और जल्दी से जल्दी इसे कंप्लीट कीजिए। अगले वीडियो में हम देखेंगे कि इसमें पैसे डिपॉजिट करके हमें कैसे डॉलर बाय करना है और उसे कैसे डिपॉजिट करना है। Thank you.